हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। Welcome back to our channel Pooja's corner और मैं हूँ पूजा। तो आज यहाँ पे देखिए मैं आपको मसाले दिखाने लगी सुबह से ही। तो यहाँ पे था सौंफ, डोड़ा, काली मिर्च, ये सारी चीज़ें थी उसमें। और यहाँ पे अब आ गया है धनिया और तेज़ पत्ता, जीरा और क्या बोलते हैं इसको, छैल छबीला बोलते हैं हम लोग इसको। तो ये सारी चीज़ें मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छे से थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने के बाद पीसेंगे। ये बनने हैं गरम मसाले, किसके लिए? बड़ी के लिए। तो यहाँ पे काव्यांश बाबू अभी स्लीपिंग मोड में है, तो ये छत पे थोड़ा सा आराम कर रहे हैं। और यहाँ पे कद्दू भी किस गया है, ये कद्दू नहीं है बरिहा है, इसको कद्दू भी कुछ लोग बोलते हैं, तो हम लोग तो इसको बरिहा बोलते हैं। इसका पानी भी निकाल दिया गया है। दाल पिस के आ चुकी है, ये है उड़द की दाल और इसमें थोड़ी सी मिलती है चने की दाल। तो ये दोनों को मिक्स करके मम्मी ने फुला दिया था। फुलने के बाद इसको पिसने के लिए दिया है। तो ये दाल मैं आपको बताऊं जितनी क्वांटिटी में फुलाई जाती है उससे डबल से ज़्यादा हो जाती है। मतलब ये तीन किलो फुलाई गई थी, लेकिन अब ये हो गई है सात आठ किलो, सात साढ़े सात किलो थी। और इसको मम्मी अब करेगी मिक्स, बहुत अच्छे से मिक्स मिक्स मिक्स। जब भी मिक्स होगा तभी बड़ी का टेस्ट आएगा। तो इसमें सारी चीज़ें जितनी मैंने आपको बताई ना वो सारी चीज़ें मिक्स करेंगे। उसके पहले मम्मा ने थोड़ा सा पेस्ट निकाल दिया है, तो इसके मैं बनाऊंगी नीचे बड़े। तो यहाँ पे वही मसाला जो मैंने आपको दिखाया वो सारे मसाले इसमें पिस के डल चुके हैं। और साथ में यहाँ पे धनिया चॉप कर ली गई है और मिर्च, अदरक, ये सारी चीज़ों को बिल्कुल महीन महीन चॉपर में चॉप कर लिया गया है, क्योंकि इसके मतलब बाइट्स नहीं आनी चाहिए, बस इसको मिक्स करना है, जो कि बड़ी में उसका टेस्ट उसका बहुत अच्छा आता है। और सबसे मेन चीज़ होती है बड़ी को बनाने के लिए ना, जितना मैंने अभी तक देखा है, मेरी मम्मा हर बार मतलब टाइम से मेरे यहाँ हर बड़ियाँ बनती हैं, जितनी भी बड़ी होती है ना सारी मम्मी बनाती है। तो मैंने जो भी देखा है ना बड़ी में, मेन चीज़ होता है इसको मिक्स करना और जितने भी इंग्रेडिएंट्स आप डाल रहे हैं उनको प्रॉपर चॉप करना, काटना, मतलब हर चीज़ बहुत मेन होती है, लेकिन इतना टफ भी नहीं होता, यदि हम करना चाहें तो कर सकते हैं। और इसमें करायल भी डलता है, है ना, तो ये सारी चीज़ें इसमें डल जाएंगी। बस कुछ लोगों को पता होना चाहिए कि इसमें नमक नहीं डलता है, जो कि मुझे इस बार पता चला कि इसमें नमक नहीं डलता है। तो ये करवा चौथ के जस्ट बाद वाला वीडियो है। तो करवा चौथ की अभी छत में जो भी पूजा हुई थी उसको भाभी हटा रही हैं, तो यहाँ पे मम्मा इसको कर रही है मिक्स। और फिर मिक्स करने के बाद इसकी एक प्रोसेस होती है जो मम्मा आपको आगे दिखाएगी, वो ज़रूर से आप देखिएगा, क्योंकि सबसे मेन प्रोसेस वही होती है। यदि वो सही हो गई ना तो मतलब बड़ी आपकी परफेक्ट बनी है, वरना बड़ी पकती नहीं है। तो पके ना, उससे बचने के लिए हमें ये प्रोसेस ज़रूर करनी है। उसके बाद मैं जाऊँगी नीचे और वहाँ पे मैं बनाने वाली हूँ बड़े। तो ये इसी उड़द की दाल के बड़े भी बनते हैं, उड़द की दाल की बरी भी बनती है। <laughs> तो ऊपर बन रही है बरी, नीचे बन रही है बड़ा।
आती जब मानो के बरी बढ़िया आएगी, नहीं तो इसमें पानी में डालो, उतरा आई ना, उतरा आई ना, हाँ।
माँ बेटी ने काम बांट लिया है, मम्मा आधा काम करेगी, मतलब आधा चीज़ माँ बनाएगी, आधा माँ बनाएगी, आधा बेटी बनाएगी। तो इस तरीके से हम लोग काम करेंगे। तो यहाँ पे आ गई हूँ मैं नीचे और बड़े बनने स्टार्ट हो गए हैं। बड़े में देखिए मैं किस तरीके से बनाती हूँ, मैंने कई बार रेसिपी शेयर की और हमारे यहाँ ये बहुत ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। मेरे हस्बैंड को तो बहुत ज़्यादा पसंद है, मतलब सबको पसंद है, लेकिन उनको एक तरफ वाला, मतलब ये कहते हैं ना सबसे अच्छा क्या लगता है तो बड़ा लगता है। <laughs> तो मैं उनके लिए बना रही हूँ। यहाँ पे मनु भी आ गया है कुछ नाश्ता करने, क्योंकि ये जा रहा है कॉलेज। और मैं जल्दी जल्दी बना रही थी क्योंकि नौ बजे जाएंगे, तब तक सारी चीज़ें बन जानी चाहिए जिससे ये खा के चले जाएँ।
सुबह की भाग दौड़ होती है तो कौन बहुत ज़्यादा हड़बड़ा जाता है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मेरे साथ तो यही होता है। मैं यदि मुझे यदि बोला गया है कि आपको नौ बजे खाना देना है तो मेरा खाना पंद्रह मिनट पहले ही तैयार होगा, क्योंकि मेरे साथ ना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। मैं अंदर से बहुत ज़्यादा पंचुअल हो जाती हूँ कि नहीं मुझे ये काम बहुत फास्ट करके देना है, और उस हड़बड़ाहट में ना कभी-कभी मुझसे गलतियाँ भी हो जाती हैं।
ऐसी नहीं थी, मेरे अंदर थोड़े चेंजेस हुए हैं। वो चेंज कैसे आए हैं, कहाँ से आए हैं, मैं आपको बता देती हूँ अभी। तो ये सब चीज़ हुई है मेरी शादी के बाद, क्योंकि मेरे हस्बैंड थोड़ा मूडी टाइप के हैं, उनको हर चीज़ टाइम पे अच्छी लगती है। यदि टाइम पे नहीं मिली तो फिर वो नाराज़ हो जाएंगे। और मैं अभी आ गई हूँ छत पे, क्योंकि उनको मैंने खाना दे दिया है, वो खाना खा के जा चुके हैं। मैं कुछ भी आपको नहीं दिखाई कि मैंने क्या बनाया, कैसे बनाया, बस बना रही थी, ये आपने देखा है। और यहाँ पर मैं आ गई हूँ छत पर, तो मम्मी और बड़ी बना रही है, और मम्मी अकेली थी इसलिए पापा भी लग गए थे साथ में। तो बाद में मैं आई तो मुझे लगा कि अब मैं क्या करूँ, मैं बनाऊंगी तो अभी तो कुछ हो नहीं पाएगा, क्योंकि बहुत कुछ इन लोगों ने बना लिया था। और यहाँ पे काव्यांश को देखिए कैसे दौड़ दौड़ के घूम रहे हैं। तो यहाँ पे पापा जी इसको घुमा रहे थे, फिर घुमाते घुमाते मम्मा ने बोला कि आप आप भी थोड़ा सा लग जाइए तो हो जाए, तो फिर ये भी लग गए हैं। तो पापा मम्मी बना रहे हैं बड़ी, और मैं बस दर्शन की दर्श जैसे कहते हैं दर्शनार्थी की तरह देख रही हूँ, क्योंकि अभी मुझे काव्यांश को लगाना है तेल, और यदि मैं बड़ी में हाथ डाल दूँगी ना तो मेरे हाथ हो जाएंगे तीखे, तो, तो सब कुछ देखना पड़ता है। इसलिए थोड़ा सा माँ का प्यार भूल गई हूँ, माँ का दर्द भूल गई हूँ। अब बस मुझे अपने बेटे का दर्द समझ में आ रहा है कि मुझे इसको लगाना है तेल। तो अभी थोड़ा सा मैं इसको थोड़ा धूप दिला दूँ, क्योंकि ये बहुत मस्ती किया है और ये बहुत ज़्यादा मस्ती करने लगा है और बिल्कुल भी तेल नहीं लगवाता, बहुत मुश्किल होता है इसको तेल लगवा लगाना। तो अब मैं इसको लगाऊंगी तेल।
और मैं इस टाइम पे इसको लगा रही हूँ सरसों का तेल। सरसों के तेल में मैंने लहसुन और क्या बोलते हैं उसको, अजवाइन, ये सारी चीज़ें मिक्स करके बढ़िया गरम करके पका लिया था। उसके बाद उसको छान के इस डिब्बे में भर के रख देती हूँ और धूप जब होती है तो धूप इसमें पड़ती है, थोड़ा ही गर्म हो जाता है, देन फिर इसको मैं लगा देती हूँ। कांच की शीशी में है। और यहाँ पे देखिए इनको साहब को ये आ गए हैं नीचे। एक मिनट शांति इसको नहीं मिलनी चाहिए क्योंकि शांत रहना बिल्कुल पसंद नहीं है काव्यांश को। और जब इसको ये दादा मिल जाता है तो इसकी तो मान लो कि मज़े ही मज़े हो जाते हैं और हद वाले मज़े करता है भैया, हद वाले मज़े करता है। तो ये नाइट का समय है, नाइट में इनकी मस्तियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं और इस टाइम पे बिल्कुल फुल मोड पे रहते हैं क्योंकि अभी मेरे ट्यूशन वाले बच्चे जा चुके हैं, आठ बज रहे हैं। तो आठ बजे ये खूब मस्ती करते हैं क्योंकि इनको पूरा कमरा खाली मिलता है और ये खूब उधम चौकड़ी मचाते रहते हैं। तो मैं आपको एक छोटी सी क्लिप दिखा देती हूँ दोपहर की। तो ये दोपहर को आए थे समोसे। तो मुझे इस टाइम पे ना पता नहीं क्या है, मतलब पूरा बहुत सारे नहीं खाती पर मुझे एक समोसा खाने की इतनी क्रेविंग होती है, जैसा जब काव्यांश पेट में था वैसे ही मुझे क्रेविंग अभी भी होती है। <laughs> ऐसा क्यों हो रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन पता नहीं क्यों हो रहा है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. यदि आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और यहाँ पे काव्यांश बाबू का क्वालिटी टाइम स्पेंड हो रहा है।
ओहो ओहो।